शंकरं शंकराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वंदे भगवन्तौ पुनः पुनः। ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। सदाशिवसमारम्भां शंकराचार्यमध्यमाम् अस्मदाचार्यपर्यन्तां वंदे गुरुपरम्पराम्। श्रुतिस्मृतिपुराणानाम् आलयं करुणालयं नमामि भगवत्पादं शंकरं लोकशंकरम्। अव्यक्त रूप से कण कण में विराजमान प्रातः स्मरणीय परम पूज्य स्वामी प्रेमपुरी जी महाराज, वंदन नमन उनको। अध्यात्म विद्या केंद्र स्वामी प्रेमपुरी आश्रम में प्रातःकालीन प्रवचन, जिसमें वैराग्य शतकम नाम के ग्रंथ पर भर्तृहरि जी द्वारा रचित हम लोग चिंतन कर रहे थे। नाम जैसे है वैराग्य, हमारे चित्त में वैराग्य की पूंजी बढ़ाने वाला ये शास्त्र है। जिस जिस भी चिंतन से, विचार से थोड़ी संसार की आसक्ति ममता कम हो, वही हमारे लिए साधन है। भगवान भाष्यकार कहते हैं साधन में ज़्यादा जोर देना चाहिए, साध्य तो मिले हुआ है, साध्य की कोई प्राप्ति नहीं करनी है, वो तो स्वतः प्राप्त है, वो तो आपका स्वरूप ही है। उपाय जो होता है वो सब का सब साधन में किया जाता है। जो वैराग्य की भूमि है, जब वह कोमल होती है, मृदु होती है, बहुत परिपक्व नहीं होती, तब यह ब्रह्म विद्या फिर विराजमान नहीं होती। फिर वह जो निष्ठा होनी चाहिए वह निष्ठा फिर बनती नहीं है।
उसके लिए थोड़ा त्याग की, वैराग्य की भूमि चाहिए। एक संत बहुत सरल भाषा में चार पंक्ति में वैराग्य को उन्होंने संबोधित किया। चार लाइन में हिंदी में उन्होंने बहुत सरल भाषा में किया, सबका सार उसी में आ जाता है। उन्होंने पहली लाइन में कहा, अपने चित्त को ऐसा बनाओ कि अप्राप्त वस्तु की कामना ना हो। जो चीज अभी हमको नहीं मिली है, ज्यादातर जो जीव है उसकी कामना बना लेता है। अमुक वस्तु चाहिए, अमुक व्यक्ति चाहिए, अमुक परिस्थिति चाहिए। अप्राप्त की कामना ना हो, बहुत बड़ी चीज हो जाएगी। हाँ, दूसरी चीज कहा उन्होंने, दूसरी पंक्ति कहा, आपके प्रारब्धवशात कुछ चीजें प्राप्त हैं, प्रारब्ध के कारण या हमारे बच्चों के परिश्रम से कुछ वस्तुएं जो प्राप्त हैं, तो प्राप्त वस्तु में ममता ना हो। जो अप्राप्त है उसकी कामना ना हो, और जो प्राप्त है उसमें ममता ना हो। समझना आसान नहीं होता, क्योंकि घर में जब कोई वस्तु होती है ना, तो हम कह सकते हैं इससे हमारी कोई ममता नहीं है। ममता पता तब लगे जब वो टूट जावे या कोई उसको नष्ट कर देवे, चुरा लेवे, तब अंदर विक्षेप होता है कि नहीं, वो पहचान होती है। <laughs> वहां से पहचान होती है। तो प्राप्त वस्तु की ममता ना हो। और तीसरी पंक्ति में उन्होंने कहा, तीसरी लाइन, मिली हुई शक्ति का दुरुपयोग ना हो। ये बहुत अच्छी तरह से समझ में आ सकता है। किसी को पद मिल गया, उस पद के अभिमान में फिर किसी को समझता नहीं। किसी को धन की शक्ति मिल गई, फिर किसी को समझता नहीं। किसी के परिवार में चार छह बच्चे बड़े बड़े हो गए, बल हो गया, जन बल हो गया, जैसे धृतराष्ट्र आदि, तो फिर अनीति करते हैं। तो जो मिली हुई शक्ति है, धन बल, जन बल इत्यादि, उसका फिर दुरुपयोग ना हो। बहुत तो बहुत सावधान रहेगा तभी हो सकता है। और चौथी पंक्ति तो ऐसा कहूँ क्या कहूँ, मुश्किल ही है लाना। हाँ, उन्होंने ज़्यादातर गृहस्थ में मुश्किल है, लेकिन हो जाए तो बहुत बढ़िया। उन्होंने कहा संग्रह में रुचि न हो, संग्रह में रुचि न हो। तो ये चार पंक्ति उन्होंने कहा, और कहा कि अगर ये चारों आ जाए तो उसी का नाम फिर आप वैराग्य है, उसी का नाम आपके अंतःकरण की निर्मलता है। अंतःकरण की शुद्धि हम बार बार कहते हैं ना, तो अंतःकरण की शुद्धि का कोई विशेष पहचान नहीं है। ये ये अगर हो जाए तो समझना कि आपका अंतःकरण शुद्ध है, शुद्ध अंतःकरण। हाँ, योगिनः कर्म कुर्वन्ति संगम त्यक्त्वा आत्म शुद्धि।
अंतःकरण की शुद्धि है, फिर वो ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति कर लेता है। अप्राप्त की कामना ना हो, प्राप्त वस्तु में ममता ना हो, मिली हुई शक्ति का दुरुपयोग ना हो, और देखो बहुत सरल भाषा में कहा है, इसलिए कहा कभी-कभी बहुत सरल चीजें जो है हृदय को बहुत स्पर्श करती हैं। तो हम लोग जो वहां से छूटा था सैतालीसवें श्लोक से पढ़ते हैं भर्तृहरि जी महाराज का, सैतालीसवां छियालीस तक पढ़ लिया था। विद्या नाधिगता कलंक रहिता वित्तं च नोपार्जितम्।
विद्या नाधिगता कलङ्करहिता वित्तं च नोपार्जितम्।
शुश्रूषापि समाहितेन मनसा पित्रोर्न संपादिता।
समाहितेन मनसा पित्रो न सम्पादिता।
आलोलयत लोचना जुवतया स्वप्नेऽपि नालिंगता।
आलोलयलोचना प्रियतमा स्वप्ने विना
कालोऽयं परपिण्डलोलुपतया काकैरिव प्रेर्यते।
कालोऽयं परपिण्डलोलुपतया काकैरिव प्रीयते।
अब एक ऐसे व्यक्ति का जीवन है यहाँ पर कि जो परजीवी है, इसको कहते हैं परजीवी। जैसे कभी-कभी एक पेड़ के ऊपर दूसरा पेड़ उगाता है, तो दूसरा पेड़ पीपल का बरगद का कभी देखेंगे तो एक वृक्ष के ऊपर दूसरा पेड़ जब उगाया तो जो ऊपर होता है वो नीचे वाले पेड़ का खाना पीना लेता है। हम लोगों के शरीर में भी एक बीमारी ऐसी है, हाँ, हम लोग कैंसर कहते हैं ना, वो एक तरीके से ऐसे ही होता है। एक ऐसी जगह पर वह डेवलप होने लगता है जहां शरीर की सारी शक्तियों को वो एक जगह पर वो ले लेता है, परजीवी। तो ऐसा कोई एक व्यक्ति है जो परजीवी है, हाँ, परिश्रम भी नहीं करता, साधना भजन भी नहीं करता, चिंतन मनन भी नहीं करता, संतों के पास जाना आना भी नहीं, बस पड़ा रहता है, भोजन मिल गया तो खा लिया। अब उसके जीवन की विडंबना कहते हैं, कलंक रहिता विद्या न अधिगता, कलंक रहिता विद्या न अधिगता। हमने शास्त्रों की या संतों की सेवा करके ऐसी विद्या प्राप्त नहीं किया जिससे हमारा मन अच्छा होता। देखो विद्या दोनों प्रकार की होती है। कलंक रहिता विद्या माने, अब कभी-कभी ऐसे भी सुनने को मिलता है चोरों को भी गुरुजी होते होंगे, है ना। वो कहते हैं हमको ताला तोड़ना किससे सीखा, बोले हमारे गुरुजी हैं। हाँ, अब ऐसा मत समझना गुरुजी नहीं होते। अब एक पिक्चर बनी थी बम्बई की, गुरु हो जा शुरू, उसका पोस्टर हमने देखा था। तो अब ऐसा मत समझना कि विद्या और, और भी विद्या होती है, तो इसलिए कहते हैं कलंक रहिता निर्दोष विद्या। कौन सी निर्दोष विद्या है? आत्मविद्या, ब्रह्म विद्या। हमने ब्रह्म विद्या को प्राप्त नहीं, वो विद्या जो समाज में आदरणीय हो, समाज में प्रतिष्ठित हो, अभ्युदय और निश्रेयस को प्राप्त कराने वाली हो, शास्त्र सम्मत निर्दोष विद्या को हमने प्राप्त नहीं किया, समय गंवा दिया। फिर वित्तम चा ना उपार्जितम, अरे परिश्रम करके पैसा कमा लेते, बोले वो भी तो हमसे हो, हो नहीं पाया, वो भी नहीं हो पाया, धन भी हम ठीक से कमा नहीं पाए। तो कोई बात नहीं, कम से कम माता पिता की सेवा कर लेते, हाँ, बड़े गुरुजनों की सेवा कर लेते। तो कहते हैं शुश्रूषा अपि समाहितेन मनसा, हाँ, शुश्रूषा सेवा भी हमने समाहितेन, शांत चित्त से, शांत मन के द्वारा बड़े लोगों की नहीं किया। हाँ, और कभी करने पड़ा होगा तो गुस्से में कर दिया होगा। हाँ, बहुत बार होता है। हाँ, पिताजी ने कहा एक गिलास पानी लाओ, तो बच्चा लाता है बुनबुनाते हुए, चैन से टीवी भी नहीं देखते, लो पियो। ऐसा भी, ऐसा भी करते हैं। तो समाहितेन मनसा, बिल्कुल समाहित मन से, प्रसन्न मन से, शुद्ध मन से हमने अपने माता पिता बड़े लोगों की सेवा भी नहीं किया। यही तो है, या तो सेवा कर लेते, परिश्रम करके धन कमा लेते, विद्या प्राप्त कर लेते, कहा ये कुछ नहीं कर पाए। आलोलयत लोचना युवतया, इस संसार में चलो कम से कम भोगी लेते, भोगी लेते। तो जो चंचल नेत्रों वाली युवती, आलोचयत माने बहुत सुंदर स्त्री, जो हमारी पत्नी है, बहुत सुंदर मेरी पत्नी, ऐसी पत्नी को स्वप्ने ना लिंगता, स्वप्ने अपि मतलब गृहस्थ में भी नहीं गया, गृहस्थी भी नहीं गया। गृहस्थ में जाता तो कम से कम गृहस्थ का सुख पाता, वो भी ठीक से काम भोग भी नहीं कर पाया। तो कालह अयम परपिंड लोलुप्तया, हमने समय कैसे बिताया, किस प्रकार से, परपिंड लोलुप्तया, कोई हमको दे देवे कुछ दो रोटी खा ले, कोई भोजन दे देवे, परपिंड माने कोई दे देवे। जैसे श्राद्ध वगैरह में पिंडदान करते हैं ना, गोल गोल सा बना करके और रख देते हैं, और अगर कौवा आ जावे तो पिंडदान करने वाले खुश होते हैं कि हमारे <laughs> यही ना, काकई इव, काकई इव, काकई कौए के जैसा। फिर हम बस किसी का इंतजार करते रहे कि कोई हमको दे देवे भोजन, कोई दे देवे। मतलब पूरा जीवन जो श्रेष्ठ कार्य करना चाहिए था वो हम कुछ भी कर नहीं, ना संसार का सुख भोग पाए और ना अध्यात्म विद्या। जब दोनों नहीं, ना इधर के ना उधर, ऐसा जीवन हमारा समाप्त हो गया। तो हाँ, चलो एक श्लोक और है, बढ़िया है तो अभी। हाँ, वयम येभ्यो जाताश्चिरपरिगता एव खलु ते
वयं येभ्यो जातास्य परिगता एव खलु ते।
समं यै संवृधा स्मृत विषयतां तेऽपि गमिताः।
यैः संवृत्ता स्मृतिविषयतां ते गमिता।
इदानीमेते स्म प्रतिदिवस मासान्न पतना
इदानीं स्म प्रतिदिवस मासान्नपतना।
गतास्तुल्यावस्थां शिकतिल नदी तीररुभि।
गतास्तुल्यावस्थां सिकतिर्नदे तीरे तरुभिः।
हाँ, इसमें गलत छपा, हमारे वाले में गलत छपा है, तीर तरुभि, इसमें सही है, तीर तरुभि कह रहे हैं। हाँ, स्थिति क्या है? वयम एभ्यः, हम, वयम माने हम लोग, हम जिससे उत्पन्न हुए, जिससे पैदा हुए, वयम एभ्यः जाता, कौन? माता पिता। हमारे देखते देखते, हमारे देखते देखते परिवार में जिनसे हमने जन्म लिया, जिनकी गोद में खेले, जिनसे प्यार मिला, दादा दादी, माता पिता, चिर परिगता, चिर परिगता माने जिनसे बहुत हमारा स्नेह था, बहुत लगाव था, बहुत अपनापन था, वो सब के सब परिगता ये वो एक एक करके सबके सब चले गए। अब यही तो संसार है और क्या। इसमें कोई जो है कम से कम साधक को इसमें कहो घबराना नहीं चाहिए। ये जगत की सत्यता है, जगत की सत्यता है। खुली आंख से देखो आप, और क्या, खुली आंख से देखो। तो जो मेरे अपने थे, जिनसे मेरा स्नेह था, जिनसे मेरा जन्म हुआ, जिन्होंने मेरा पालन पोषण किया, उनमें से एक एक करके सबके सब परिगता, सबके सब यहाँ से चले। खालू माने निश्चय, निश्चय रूप से देखो तो ऐसा दिखाई पड़ता है। अच्छा, फिर समम यही समृद्धा, समम माने बराबर आयु वाले, जिन बराबर आयु वालों के साथ हम समृद्धा माने बड़े हुए, अब साथ खेलते रहे, साथ खाते रहे, साथ पढ़ने गए, तो हमारे बहुत सारे बराबर आयु वाले मेरे भाई, मेरे मित्र, मेरे ऐसे लोग, वो भी एक एक करके चले गए। अब क्या है, स्मृति विषयताम तेपि गमिता, वो चले गए, अब केवल कहाँ रह गए, हमारी यादाश्त में, हमारी यादों में रह गए बस। ये जगत का ऐसा स्वरूप देखो, है ना, हमारी याद में रह गए। एक हरिद्वार में एक बहुत बढ़िया होता रहता है, जाना पड़ता है, कभी जाते हैं तो एक कभी संत जी का नाम सुना होगा, संत पथिक जी महाराज करके, संत पथिक जी उनका नाम था। बहुत अच्छे संत थे, बहुत अच्छे। तो उनका जो है निर्वाण महोत्सव का था, तो करीब चौदहवां पंद्रहवां साल, तो जैसे हाल है पूरा हाल भरा हुआ था। हम कई लोग थे, महामंडलेश्वर लोग और भी उसमें, वो युग पुरुष परमानंद जी और सब लोग वहाँ थे। तो एक संत ने बहुत बढ़िया बात कही, वो हमको दिल को छू गया। सभी संत जैसे पाँच पाँच मिनट में जो है श्रद्धांजलि अपना अर्पित करेंगे। तो एक संत ने कहा, देखो अगर कोई गृहस्थ होता है तो एक साल तो तेरहवीं हो गई बरसी कर लेते हैं, और उसके बाद फिर कभी और सालों में हुआ तो परिवार के लोग इकट्ठा होके कुछ हवन कर लेंगे, कुछ कर लेंगे, और ज़्यादा लोग हो, ज़्यादा लोग नहीं होते। हाँ, परिवार में भी ज़्यादा लोगों का इकट्ठा होने का समय नहीं रहता, कोई कहीं है कोई कहीं है। और एक संत का पंद्रहवां जो है निर्वाण महोत्सव है, हाँ, पंद्रहवां सोलहवां है, और इतने सारे लोग एकत्रित हो, हाँ, इसके बाद भी नहीं चेतते, ऐसे बोला उन्होंने। <laughs> आज भगवान शंकराचार्य की जयंती कितने सालों बाद हम मनाते रहते हैं, महापुरुषों का समय है न। और गृहस्थ में चाहे जितना कर लो, चाहे जितना कर लो, हाँ, लेकिन केवल स्मृति में रह जाएगा। हाँ, और वो भी बहुत ज्यादा नहीं, एक दिन, एक दिन है ना, एक कितना कहा, स्मृति विषयताम, केवल याद में रह जाएगा। किसी के पास फिर आपका, हमारे किसी दादाजी का, पिताजी का कोई, चलो उनका दिन है, आप बुलाओ सभी बच्चों को आ जाओ, तो सबके अपनी अपनी जो है समस्याएं होंगी। किसी के बच्चे की परीक्षा होगी, किसी के पास टिकट नहीं मिला, कोई कुछ कहेगा। हमारे अपने परिवार के लोग सब इकट्ठा नहीं। ये आप लोग अनुभव करके देखो, खास करके तो कहाँ हो गए सब, स्मृति विषयताम, सब के सब केवल याद में रह गए। और ज्यादा सही तो ये है कि बहुत ज्यादा पीढ़ी का याद भी नहीं रहता।
अगर हमसे ही कोई पूछे, किसी से पूछे, तो अपने पिताजी का नाम याद है, उनके पिताजी का नाम याद है, दो तीन पीढ़ी। और अगर हम कहें कि मेरे दादाजी के पिताजी का क्या नाम था, तो शायद दो चार लोगों को जिनको बड़ी जो है यादाश्त होगी वंशावली को, उन्हीं को याद होगा, बाकी तो सब याद भी नहीं रहता इस जगत में। तो फिर भी इस जगत में आदमी सोचता है कि मैं, मेरा नाम हमेशा रहेगा। हाँ, ये भ्रम नहीं लगता। सोच सोच, जब हमारे अपने परिवार वाले दूसरी तीसरी पीढ़ी में, चौथी पीढ़ी में हमारे नाम तक भुला देते हैं, तो कहाँ रहेगा। हाँ, या तो फिर भाई, या तो फिर हमारे कबीर साहब जैसे, तुलसीदास जैसे भक्त बन जाओ, बड़े श्रेष्ठ बन जाओ, तब तो फिर समाज आपको याद रखेगा। अन्यथा संसार में तो कोई किसी को याद वाद नहीं रखता, बस थोड़ा दिन तक स्मृति में रहते हैं, बस थोड़े दिन तक, उसके बाद सब विस्मृत हो जाता है। इदानीम एते अस्म, इदानीम इस समय, इदानीम माने इस समय, एते हम लोग जो हैं, मान लो हमारे दो चार साथी भी हैं, हम भी हैं, अब जो बचे हैं, जो बचे हैं कैसे हैं, कह रहे हैं कि हमारी हालत क्या है। बड़ा अच्छा जो है यहाँ पर रूपक दिया कि एक नदी है, नदी के किनारे बालू है, नदी के किनारे बालू है, बालुओं का जो है ढेर है, उस बालू में एक पेड़ खड़ा है पुराना, और नदी बाढ़ पे आ रही है। तो जब नदी बाढ़ पे आ रही है तो उसके जल का जो प्रवाह होता है वो बालू को काटता है। तो वह जो पेड़ खड़ा है किनारे, सिकतल नदी तीर तरु भी, सिकतल माने बालू जमीन में जो किनारे वह पेड़ खड़ा है तर, वो उसकी स्थिति क्या होती है, बस अब गिरा, अब गिरा, अब गिरा, अब गिरा, ऐसे जो है धी अचानक नहीं गिरता, बल्कि धीरे धीरे झुकता हुआ गिरता है। तो जैसे वो होता है कि नदी के किनारे बालुई जमीन में एक पेड़ नदी के कटान से धीरे धीरे झुकता हुआ कि अब गिरता है, अब गिरता है, बिल्कुल इस समय गत तुल्य अवस्था, इस समय हम लोगों की स्थिति बस ऐसे। अब क्या कहा जाए, ज्यादातर सत्संग में तो हमारे ऐसे लोग होते हैं, सब जगह, सब जगह, सब जगह होते हैं। हाँ, अब जो नए बच्चे हैं जो वो आते नहीं। हाँ, हाँ, अब हम महात्मा लोग बार बार सुनाते रहते हैं, प्रवचन में सुनाते हैं, भगवान को कौन सा फूल चढ़ाओ, ताजा की बासी, वाह वाह बहुत बढ़िया। अब ये सुनाते हैं, हाँ हाँ, कि भगवान को ताजा फूल चढ़ाओ, तो जीवन में ताजा फूल कौन सा है? <laughs> वो युवा से भी ज्यादा बाल्यावस्था। कौमारा आचरेत प्राज्ञ, प्रहलाद ने यही कहा था, कौमार अवस्था से ही बुद्धिमान को भगवान की भक्ति कर लेनी चाहिए। कहाँ कर पाते हैं? तो बाल्यावस्था गई, हाँ, युवावस्था गई, सब ज्यादातर आप लोग भी फिर भी बहुत भाग्यशाली हो, क्योंकि कोई कोई बहुत महान पुरुषों के दर्शन पाए हो, उनका कृपा मिली है सालों साल से। नहीं, समाज में बहुत कम है, दुर्लभ है, दुर्लभ है। हाँ, ये तो बम्बई जैसे शहर में ऐसा स्थान जहाँ संत लोग आते रहते हैं। अभी समाज में आप जाओ, बड़े-बड़े शहरों में नहीं दिखाई पड़ता कि सत्संग हो गए, संत आवे। कहीं कोई है तो मंदिर है, मंदिर में वो महात्मा जी बैठे हुए हैं बस। हाँ, और ऐसे जहाँ पर स्वाध्याय हो, सत्संग हो, मिलता नहीं। ईश्वर की कृपा है। तो तीसरा श्लोक पढ़ते हैं। तीसरा श्लोक, अब आपकी जो है गणित किसी का ठीक ठाक होए तो कर लेना। ये तीसरा श्लोक, ये महात्मा लोग सबका गणित कराते हैं। ये श्लोक प्रसिद्ध है महात्माओं के बीच में, और कहते हैं गिनो, कैसे गिनो, कितना आयु बची आपकी। तो कहते हैं आयुर्वर्ष शतम नृणाम परिमितम रात्रौ तदर्धम गतः गतम
आयुर्वर्षशतं नृणां परिमितं रात्रौ तदर्धं गतम्।
तस्यार्धस्य परस्य च धर्म परम बालत्व वृद्धत्वयोः।
तस्यार्धस्य परस्य चाकर्म परं बालात् वृद्धात्वयोः।
शेषं व्याधि वियोग दुख सहितं सेवादिभिर्नीयते।
शेषं व्याधिवियोगदुःखसहितं सेवादिभिर्नीयते।
जीवे वारि तरंग चंचल तरे सौख्यम कुता प्राणिनाम।
जीवे वारितरङ्गचञ्चलतरे सौख्यं कुतः प्राणिनाम्।
कह रहे हैं देखो आयु कितनी है, हाँ औसत आयु, इसको हम लोग कहते हैं औसत आयु। हमारा जो श्रुति का सिद्धांत है वेद का, वहां पर मनुष्य की औसत आयु सौ वर्ष ही मानी गई। पौराणिक काल में वहां कोई पांच हजार साल तपस्या करता है, दस हजार साल तपस्या करता है, वो पुराणों में ऐसा आएगा। लेकिन श्रुति हमारी बार-बार कहती है मनुष्य की औसत आयु, अब उसमें कोई अस्सी साल जीता है, कोई एक सौ बीस साल जी लेगा, औसत आयु सौ वर्ष की। और प्रमाण के रूप में पूछें तो जीवेत सरतः शतम, पश्येम सरदः शतम, शृणुयाम सरदः शतम। हम सौ साल तक जिए, सौ साल तक हम कानों से सुनते हुए जिए, सौ साल तक हम अपने नेत्रों से देखते हुए।
और ईशावास्य उपनिषद का दूसरा वाला मंत्र है, कुर्वन्नेवेह कर्माणि जिजीविषेत शतम समाह। तो ये प्रमाण है कि मनुष्य की, ये वैदिक प्रमाण है सौ वर्ष की। अब सौ वर्ष में हिसाब लगाओ तो आयु वर्ष शतम नृणाम, सौ वर्ष की आयु है, परिमितम माने इतना नियत है लगभग, लेकिन इसमें से रात्रौ तदर्धम गतम, आधा आधा सोओगे कि नहीं? आधा कहाँ गया? सो, सो, सोने। तो अब बचा कितना? आधा ही बचा ना। अब जितना सौ साल था तो पचास ही बचे। अच्छा पचास पूरा ठीक ठाक करें। तस्य अर्धस्य परस्य च अधर्म परम बालत्व वृद्धयो। देखो इसको ले आओ, तस्य अर्धस्य बालत्व और अर्ध वृद्धत्व, हाँ ये दोनों। तो तो इसका जो इसका जो हिसाब जो है कि उसका एक हिस्सा जो कितना हुआ, पच्चीस साल हुआ ना, सौ का एक हिस्सा पच्चीस साल हुआ, तो पच्चीस में से साढ़े बारह जो है बालत्व में गया और साढ़े बारह गया किसमें, वृद्धत्व में। तो साढ़े बारह साल गया किसमें, जब हमको धर्म धर्म का ज्ञान नहीं था, बालकपन था, और साढ़े बारह साल उसमें वृद्धावस्था में गया जब इतना हम करने में सामर्थ्यवान ही नहीं थे, तो ये भी चला गया। अब कितना बचे? हाँ हाँ, पचास तो रात्रि में चला गया, अब पच्चीस ये चले गए। हाँ <laughs> सही सही है पच्चीस। अच्छा जो पच्चीस बचे वो भी ठीक ठाक बचे क्या? हाँ, जो और पच्चीस बचे तो शेषम व्याधि वियोग दुख सहितम, हाँ जो बाकी बचा, अब उसमें कभी कमर दर्द कर रही है, कभी घुटना दर्द कर रहा है, हाँ फिर व्याधि, फिर कभी कोई अब कोई छोड़ के चला गया तब उसके दुख में रोक रहे हैं, यही तो ना वियोग दुखम, कोई चला गया तब उसके दुख में रो रहे हैं, कभी कुछ और बात हो गई तो, और सेवादिभिर् नीयते, कभी किसी की सेवा करनी पड़ती है, कभी परिवार में कोई तकलीफ में है, तो सबका सब तो इसी में चला गया। बीमारी को ठीक करने, हाँ कोई आया स्वागत किया, गया विदा किया, कभी किसी के सेवा किया, भजन कब करोगे? हिसाब लगाओ। हाँ, कभी बैठ करके बिल्कुल शांति मन से, बिल्कुल मन को शांत करके दिन का हिसाब लगाओ कि एक दिन में आपने सच में कितने समय तक आप अंतर्मुखी रहे, भगवत चिंतन किए, हाँ कितने समय तक, हाँ अपने दिन का हिसाब लगाओ। और जो आप लोग सुनते हो ना कि दस परसेंट, चौबीस घंटे का दस परसेंट दो घंटा तो मान लेना, दो घंटा। क्या सच में दो घंटा? हाँ, हम पूजा करने भी बैठते हैं अगर भगवान के सामने भी, तो मन कुछ और सोचता रहता है ना। अब बार बार सुनते हो क्या कि जहां मन होता है वहीं हम होते हैं। हाँ, पूरी तल्लीनता के साथ तो दो घंटे हम वो अपने समय का दसवां हिस्सा पूजा ध्यान में भी नहीं लगा पाते। हाँ, अगर किसी का होवे तो बहुत बढ़िया। हाँ, इसीलिए जो है माना जाता है कि ध्यान भजन में मन भटकेगा, सेवा कर लेने लगोगे ना तो वो अच्छे काम में समय जाएगा और मन भी शांत रहेगा। कोई ना कोई सेवा ले लिया, मंदिर में जाकर के सेवा करने लगे या कहीं और जगह पर, तो सेवा में मन भी शांत रहेगा, मन भी शांत रहेगा और आपके समय का श्रेष्ठतम सदुपयोग है अंतःकरण की शुद्धि के लिए। हाँ, ये स्वीकार के आश्रमों में भी संतों को भी एक सेवा दी जाती है। किसी भी आश्रम में आप चले जाओ रहने के लिए, महात्मा हो तो भी एक सेवा दी जाती है। चाहे रसोई में कोई सेवा ले लो, चाहे नहीं तो पुस्तकालय में कोई सेवा ले लो, या कोई ना कोई गौशाला में कोई सेवा ले लो। आपको शायद सबको पता ही होगा, हमारे वृंदावन में पूज्य स्वामी अखंडानंद जी का जो आश्रम था, जब हम लोग रहते थे वहाँ पे तो गौ की सेवा करते थे स्वामी सच्चिदानंद जी। बाहर का जो कानूनी काम होता था कोई ना कोई, वो सब काम संभालते थे महेशानंद जी। महंत थे स्वामी ओंकारानंद जी, महंत थे। और पूरा जो है सबसे ज्यादा जो भौतिक जगत की विद्या पढ़े लिखे वो हमारे डॉक्टर स्वामी गोविंदानंद जी। हाँ, सारा एक तरीके से उन्हीं के हाथ में था, इस तरीके से था। और एक थे स्वामी प्रबुद्धानंद जी, वो छोड़ के चले गए थे, तो हमारे हरिद्वार के आश्रम के सामने भी रहते थे बहुत समय तक, वहीं उनका शरीर छूटा, हमारे आश्रम के सामने प्रबुद्धानंद जी थे। और एक हाँ प्र, प्रबुद्धानंद जी, हाँ तो अभी अभी दो साल पहले, हाँ अभी दो साल, दो साल भी नहीं होगा, डेढ़ साल हुआ होगा। हाँ हाँ प्रबुद्धानंद जी। और फिर एक स्वामी बिमलानंद जी थे, वो चले गए थे फिर वो अलीगढ़ के पास में, और ये सब यहाँ पर आए रहे हैं, इसलिए इसलिए मैं <laughs> तो तो ये सब तो अब गौ की सेवा किया। जब महाराज श्री जो महंत थे ओंकारानंद जी का शरीर छूटा तो किसको महंत बनाया जावे, तो जो गौ सेवा करते थे, देखो कई लोग थे उस समय पर, लेकिन गौ सेवा का फल उन्हीं को महंत बनाया। आज के समय में सच्चिदानंद जी महंत हैं, अभी हैं, अभी वही है सच्चिदानंद जी, लेकिन उस समय गौ की सेवा उन्होंने बहुत किया, बहुत किया गौ की सेवा। और हमारे महात्मा लोग कहते हैं ये जो इतनी सेवा किया उसी का फल ऐसा बोला जाता है। हाँ, नहीं तो वहां तो और भी कई चाह, चाहते थे, लेकिन नहीं, उन्हीं को उन्हीं को बनाया हुई। तो तो कम से कम हमारा शरीर जो है कुछ अच्छे कार्य में सेवा भाव में लगा रहे, गौ सेवा में लगा दिया, रसोई में सेवा में लगा दिया। इसीलिए कभी कभी ऐसा लगता है कि जैसे आश्रम में गिरीश जी भाई हैं, मसूदन जी हैं, उमा जी हैं, सब लोग अपना सेवा में लगे रहते तो अच्छा है। ये आपके समय का श्रेष्ठतम सदुपयोग है, श्रेष्ठतम सदुपयोग है। आप बैठ करके घर में ध्यान करो, मन मन जाता है। अपने मना स्थिति से भागना नहीं चाहिए, जैसी है है, हाँ चला जाता है, उसको अच्छे काम में विनियोग करते रहो, कितना बढ़िया रहेगा। नहीं तो ऐसे जाता है। जीवे वारि तरंग चंचल तरे, हाँ, जीवे यह जो जीव है, इस जीव का जीवन कैसा है? वारि तरंग चंचल, पानी के बिल्कुल लहर के जैसे चंचल ही है। सौख्यम कुतः प्राणिनाम, अरे सौख्यम माने सुख, इस जगत में शांति सुख कहाँ है, कुतः कहाँ है? यहाँ संसार में देखो तो आधा तो सो के गुजारे, कुछ बचपन में चला गया जब होश नहीं था, कुछ वृद्धावस्था में चला जाता है शरीर की आसक्ति में, जो है उसमें बहुत कुछ कमाना है, कभी बीमारी है, कभी मिलना बिछुड़ना है, उसमें चला जाता है। बचा कितना, हमारे हिस्से में कितना आया? हाँ? सब हम लोग जीवन पर्यंत व्यवस्था बनाते रहते हैं, जीने की व्यवस्था बनाते रहते हैं, जीते कब हैं? ऐसा हो जाए तो जीवन, ऐसा हो जाए तो आराम करेंगे, इतना हो जाए तो फिर भजन ही करूंगा, इतना बस इतना हो, एक जरा सी बात रहे, इतना हो जाए तो फिर ध्यान ही करना है। मतलब जीवन पर्यंत हम व्यवस्था बनाते रहते हैं, व्यवस्था बनाते रहते हैं, और समय धीरे धीरे चला जाता है। अंतिम श्लोक भी पढ़ लें, हाँ, अपने इस प्रसंग का अंतिम श्लोक भी पढ़ लेते हैं। अंतिम श्लोक है, एक नाटक का दृष्टांत दिया, नाटक का, जैसे सिनेमा का पर्दा है, रंगमंच है नाटक का। क्षणं बालो भूत्वा क्षणमपै युवा कामरसिकः,
क्षणं बालो भूत्वा क्षणमपि युवा कामरसिकः।
क्षणं वित्तैर्हीना क्षणमपि च संपूर्ण विभवः,
क्षणं वित्तैर्हीना क्षणमपि च सम्पूर्णविभवः।
जरा जीर्णैरंगनट इव वालीमण्डिततनु,
जराजीर्णैरङ्गैर्नट इव बलामण्डिततनुः।
नरा संसारन्ते विशति यम आधीन यवनिकाम्।
संसारं ते विशति यमदीन
तीसरी लाइन में एक शब्द है नट इव। नट इव को सबसे पहले लाओ, ये दृष्टांत है। नट इव, नट माने जैसे रंगमंच पर कोई कोई कलाकार है, हाँ, तो नट इव, हाँ, कैसा है नट इव? यह मनुष्य हम ही नट हैं। हाँ, कैसा हो रहा है? क्षणम बालो भूत्वा, एक क्षण तो बिल्कुल हम बालक बनकर के क्रीड़ा करते हैं, खेल रहे हैं। ये संसार एक रंगमंच है, इसी को रंगमंच समझो। यहाँ बस पर्दा गिरता रहता है, हमारा रोल बदलता रहता है। एक पर्दा गिरा हमारी भूमिका बदल गई, एक पर्दा गिरा हमारी भूमिका बदल गई, यही तो है, ऐसे चल रहा है। क्षणम बालो भूत्वा, फिर उसके बाद हम युवा हो गए इसी रंगमंच पर ना, हम युवा हो गए, रसिका कामना हुई शरीर में, और फिर हम गृहस्थ में गए, काम रसिका। फिर अपिचा संपूर्ण विभवाह, फिर हमने ऐसा रोल हमको मिला कि पूरा धन संपत्ति। जिस समय जो भूमिका मिलती है, अगर वास्तव में आप वो कलाकार हो तो उस भूमिका को बढ़िया निभाओ, लेकिन उससे मोह, अब वो जनक मुकुट उकुट पहन के बैठे हैं, सब कुछ ठीक है, रोल निभाओ, बढ़िया रोल निभाओ, हाँ, लेकिन पर्दा गिर गया और उसके बाद वो जो जनक बने थे वो फिर कहें मेरा रथ लाओ। <laughs> हाँ, तो फिर तो क्या होगा फिर? अब पर्दा गिर गया, हो गया रोल खत्म तुम्हारा, यही ना। हाँ, तो ऐसे एक क्षण में हमको धन संपत्ति मिला, संपूर्ण वैभव, एक क्षण में हम दरिद्र हो गए। ऐसे जीवन में क्षण क्षण में बदल रहा है। फिर जरा जीर्ण ही अंगई नट, जरा जीर्ण ही अंगई, फिर कभी हम जैसे जुआ थे, कभी हम बालक थे, और फिर उसके बाद हमारा शरीर अब रोल कौन सा हो गया? वृद्धावस्था का, बिल्कुल हो गए। हमारा जीवन इसी प्रकार से, ये जो है ना बलि मंडित तनु, बलि मंडित माने सफेद बाल हो गए, चेहरे पर झुर्रियां पड़ गई, बल पड़ गए, जिसको कहते हैं माथे पर बल पड़ गया, तो ये चेहरे पर झुर्रियां पड़ गई। अब किसी बच्चे का ऐसे उठा उठाओ चमड़ा तो नहीं उठेगा, उसके हाथ में जो है, अभी हम लोगों को कैसे उठाएं तो उठ, उठ जाता है, है ना। तो हमारे चेहरे पर, शरीर पर झुर्रियां पड़ गई, बलि मंडित तनु, इस प्रकार से जीवन हो गया। नरह संसार अंते विशति। अच्छा, अंत में संसार जब पर्दा गिरा पूरा, नाटक समाप्त, तब हाँ क्या कहते हैं तुम्हारे यहाँ की भाषा में उसमें पैकअप <laughs> है ना, सब पैकअप करना है तो संसार अंते जब समाप्त होने लगा तो बोले यम आधीन यवनिका। यवनिका कहते हैं वो पर्दा गिरने को, मंच पर जो पर्दा गिरता है यवनिका बदल गया, दृश्य बदल गया। तो एक एक दृश्य बदलता जाता है और हमारे जीवन में निरंतर ऐसी ऐसी भूमिकाएं बदलती जाती हैं। अपना भूमिका बढ़िया निभाओ। एक केवल एक संसार नाटक का रंगमंच जैसा है, मुझको भूमिका मिली है, कर रहे हैं। एक भक्त ने भगवान से बढ़िया प्रार्थना किया, वो हृदय के छूने, ये तो भक्ति वाला विषय था, है ना, लेकिन भक्ति वाला हम, वो भक्त की प्रार्थना है। भक्त ने हृदय से प्रार्थना किया, प्रभो ये संसार आपका बनाया हुआ रंगमंच है, मैं जानता हूं, आपने हमको यहाँ पर कुछ भूमिका निभाने के लिए भेजा, आप इस जगत के डायरेक्टर हो, निर्देशक हो। अब अगर मैंने आपका दिया हुआ रोल बहुत बढ़िया निभाया हो तो हमको पुरस्कार दीजिए, यही ना। और अगर अगर आपका दिया हुआ रोल हमने ठीक से नहीं निभाया तो आप इस नाटक कंपनी से निकाल दीजिए हमको, यही तो है ना भाई। अगर वो जो डायरेक्टर है बढ़िया काम नहीं किया तो उसको निकाल बाहर करेगा, और बढ़िया काम किया तो पुरस्कार। तो अगर आपके रंगमंच पे हमने बढ़िया काम नहीं किया तो आप हमको दोबारा इस नौटंकी में मत भेजना, यही ना, निकाल देना। और अगर बढ़िया काम किया हो तो पुरस्कार दीजिए कि दोबारा यहाँ पर आना। <laughs> ये भक्त की एक प्रार्थना है भगवान से। <laughs> है ना, आपका रंगमंच है बिल्कुल। ये यहाँ पर पचासवां श्लोक पूरा होता है। इसके बाद फिर जो दशक शुरू होगा उसमें यति नृपति संवाद उसका नाम है। यति एक सन्यासी, नृपति एक सम्राट, दोनों का आपस में कुछ चर्चा होती है और उसको लेकर के बढ़िया संवाद है। आप राजा हो, हम महाराजा हैं, हाँ, ऐसी चर्चा होगी। अंत में एक बात मैं कह के और समाप्त करना चाहता हूँ। नदी नाव संयोग, फिर प्रभु जब चाहेंगे तो हमारा जो ज़्यादातर कोशिश हमारी ये होती है कि सिद्धांत हमारे जीवन से जुड़ा हुआ हो, हमारे हृदय से जुड़ा हुआ हो, हमको आगे बढ़ाने वाला हो, वही सिद्धांत मेरे लिए कल्याणकारी है।
एक जगह पर कहीं बैठे थे तो उन्होंने कहा कि ज्ञान का फल क्या है? तो हमारी समझ में आया कि एक शब्द अपने जीवन में लाओ, निश्चिंतता। कर्म अगर श्रेष्ठ तरीके से करोगे तो कर्म योग का भी फल निश्चिंतता है। भक्ति अगर अच्छी तरह से करोगे, यही तीन उपाय है, कर्म, भक्ति और ज्ञान, तो भक्ति का फल भी निश्चिंतता है, और ज्ञान के मार्ग में चलोगे तब भी उसका फल निश्चिंतता है। ये आपका एक जो है, वो कहते हैं ना, वो पहचानने का एक मीटर होता है ना, आपके भीतर कितना वो पहचान, पहचान के लिए एक निश्चिंतता कितनी आई। अब विवेक कैसे करना है, विवेक कैसे करना है इस बात को, अ, अगर कोई कर्म योगी है तो उसकी निष्ठा कर्म में है ना, कर्म में है, कर्म प्रधान विश्व करी राखा, हाँ, तो कर्म में निष्ठा है। जब कर्म में निष्ठा है तो उसकी दृष्टि में ये होना चाहिए कि फिर जितने हमारे इस संसार में जीव आए हैं सबका अपना अपना पूर्व का कर्म यानी प्रारब्ध है। हाँ, जब सबका अपना अपना प्रारब्ध है तो फिर जितना संभव हो मैं किसी के लिए सहयोग करता हूं, चिंता क्यों करूं? नहीं समझ में आ रहा। हाँ, हमारे बच्चे हैं, मित्र हैं, भाई हैं, समाज में लोग हैं, सबका अपना अपना कर्म है जी। जिस दिन शब्द बेधी बाण मारा होगा, श्रवण कुमार मरे, उसी समय तय हो गया ना उनका, उस समय विवाह भी नहीं हुआ था, हाँ, उसी समय तय हो गया कि तुम भी ऐसे पुत्र वियोग में तड़प के मरोगे। तो गुरुदेव वशिष्ठ जैसे उनके साथ हैं, सुमंत्र जैसे सहायक हैं, भगवान ही उनके पुत्र बन के आए, उनके प्रारब्ध को कोई टाल नहीं पाया। तो जितने भी आप हो सबका अपना अपना प्रारब्ध है, तो अपनी तरह से बढ़िया से बढ़िया करो, do your duty and forget all, बढ़िया से बढ़िया करो और निश्चिंत रहो। कर्म योगी का दृढ़ विश्वास प्रारब्ध पर होता है। इस शरीर का भी प्रारब्ध, दूसरे के भी शरीर का प्रारब्ध। इस शरीर के प्रारब्ध में अगर रोटी है तो मिलेगी खाने। इस शरीर में अगर इसका प्रारब्ध रोटी नहीं है तो भले आपके घर में चारों तरफ से भरा पड़ा हो, वैद्य मना कर देगा कि कुछ खाना मत। हाँ, दृढ़ विश्वास प्रारब्ध पर, दृढ़ विश्वास, कर्म योगी की निष्ठा प्रारब्ध पर होती, परिणाम निश्चिंत हाँ, है कि नहीं। दूसरा, अगर कोई भक्ति के मार्ग से साधना करता है तो, तो भक्त तो भगवान के आश्रय पर है ना।
भगवान मेरे हैं, मैं भगवान का हूं और भगवान तीन लोक के स्वामी हैं, सारी सृष्टि उनकी है, तो मेरे प्रभु जो करते हैं वो सब मेरे कल्याण के लिए करते हैं। फिर मैं जरा सी भी चिंता होगी तो समझना कि अभी वैचारिक धरातल पर कहीं पर कहीं ना कमी है। हाँ, भक्त हो, भगवान मेरे हैं, फिर क्यों परवाह, वो मेरे अपने हैं। हाँ, कभी अनुकूल परिस्थिति दे करके हमको आगे बढ़ाते हैं, कभी प्रतिकूल परिस्थिति। भगवान पर दृढ़ विश्वास करके निश्चिंत होता है। और ज्ञानी, ज्ञान के मार्ग वाला, ज्ञान के मार्ग वाला इसलिए निश्चिंत है क्योंकि जगत तीनों काल में है ही नहीं। लो, हाँ, सपने को देख करके तुम चिंतित हो रहे हो। हाँ, एक तरफ तो कहोगे सारा जगत स्वप्न के जैसे है, भाषित है, विद्यमान नहीं है, हाँ, आकाश की नीलिमा के जैसे, और दूसरी तरफ विलाप भी कर रहे हो। कैसा जीवन है? ज्ञान में तो बिल्कुल आपके लिए चिंता करना बिल्कुल हो संभव ही नहीं है। हाँ, कुछ भी हो, कुछ भी हो, हाँ, सर्गे पिनोपजायन्ते प्रलये ना व्यथन्ति च, प्रलय भी होने लगे तो भी आपको चिंता करने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये सृष्टि कभी है ही नहीं। अब बताओ चिंता क्यों करते हो? कर्म के मार्ग से चलने वाला साधक प्रारब्ध पर उसका दृढ़ विश्वास है, निश्चिंत है। ठीक है, समझ में आ रही बात ना हमारी? हाँ, और भक्ति योग के माध्यम से साधना करने वाला भगवान मेरे, हाँ, आप तो तीनों वाले हो फिर भी चिंता करते हो। <laughs> कर्म भी करते हो, भक्त भी हो, ज्ञानी भी हो, और फिर भी चिंता कैसे लगता होगा? हाँ? और ज्ञानी कहता है कहाँ, हाँ, न कश्चित् जायते जीव संभवो अस्य न विद्यते, प्रपंचो विनिवर्तयेत। ये प्रपंच मिट जाता अगर बना होता तब ना, वहां तो बना ही नहीं है। और फिर दृष्टांत क्या देंगे, वो गधा बंध गया, झूठ है झूठ, है ना, झूठ तो है ही नहीं, तो क्यों चिंता? अपने आनंद में रहो। आपका स्वरूप सच्चिदानंद है, आप परमात्मा से पृथक नहीं हो, आप वही हो, वही हो। अपनी स्मृति लाओ, अपना बोध लाओ, इस देहात्म बुद्धि से ऊपर उठ करके, हाँ, है ना। स्मृति लब्धा, अर्जुन आखिर में यही कहता है, हमको स्मृति आ गई, स्मृति हो गई है ना, अपने स्वरूप की याद आ जाए, हाँ, तो उसमें, हाँ, जैसे परीक्षित कह देते हैं, अब मैं सिद्ध हो गया, मैं जान गया कि शरीर अलग है, मैं अलग हूं, सांप काटेगा शरीर को, मैं तो शुद्ध आत्मा हूँ, मैं तो शुद्ध आत्मा हूँ। तो अपने स्वरूप से कभी च्युत मत हो। हाँ, इस संसार में थोड़ी बहुत डामाडोल स्थितियां आती जाती रहती हैं, इससे बहुत ज्यादा प्रभावित मत हो। विचार कोई भी हो, इस विचार से भी, इस विचार से भी, इस विचार से परिणाम भीतर घटित होना चाहिए। अपनी श्रद्धा, अपनी भक्ति, अपनी साधना खूब बनाए रखो। मेरा संत जनों को प्रणाम है, आप सभी को भी जो है मेरा प्रणाम, और बहुत सारा हमारी शुभकामनाएं हैं। खूब आगे बढ़ो, इस मार्ग पर रुकना नहीं चाहिए, रुकना नहीं चाहिए। हम जितना जानते हैं अच्छा है, इस अंतःकरण को और भी अच्छे मार्ग पर लगाए रखना है, अच्छे मार्ग पर लगाए रखना है। आप लोगों ने मुझको बुलाया, अब चाहे जैसे भी मिलाने वाले तो कोई और हैं। गिरीश भाई से हमारी दो तीन बार फोन पर बात हुई, अब तो मधुसूदन जी से परिचित हो गया, उमा जी भी हैं, सुजाता सबसे परिचित हो गया, लेकिन पहले तो गिरीश भाई से ही हम मुलाकात नहीं थी, फोन पर बात हुई। तो ऐसे भी था, आप लोगों के बीच में आ गए। जितना जो भाव था ग्रंथ के अनुसार जैसा था हमने समझाने का प्रयास किया, बाकी सब प्रभु की इच्छा जैसा उनका है। इन्हीं के साथ मैं अपनी वाणी को विश्राम देता हूँ।